जो भी स्टूडेंट class 10th के हैं, अब देखिए क्वेश्चन बैंक 2014 का सॉल्यूशन चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देख करके 2014 के सभी सवालों का सॉल्यूशन पा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर एक में कह रहा है कि यदि अल्फा तथा बीटा द्विघात समीकरण यहाँ पर आप देख सकते हैं दिया गया है, यानी x square minus three x plus five का मूल हो तो वन बटे अल्फा जो वन बटे बीटा का मान होगा, तो इनका मान क्या होगा। देखिए वन बटे अल्फा और जो वन बटे बीटा बराबर होता है आपको माइनस बी बटे सी, माइनस बी बटे सी। तो यहाँ पर देखिए बी का मान क्या है, माइनस तीन है, तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, और सी का मान पाँच है तो तीन बटे पाँच, तीन बटे पाँच देखिए किस ऑप्शन में है, ऑप्शन ए में। तो एक का सही ऑप्शन आपको होगा ए, आंसर हो गया तीन बटे पाँच। देखिए सिंपल रूप से इनको आप निकाल भी सकते हैं अपने से। तो इनका माने होता है माइनस बी बटे सी, तो एक्स में जो गुना होता है वो बी का मान होता है, तो माइनस तीन है तो इस माइनस से गुना होकर के प्लस तीन हो गया, सी का मान क्या है पाँच है, तो तीन बटे क्या हो गया पाँच हो गया। उसके पश्चात क्वेश्चन नंबर दो में देखिए कह रहे कि द्विघात बहुपद, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शून्यक, इसका शून्यक क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए शून्यक आपको निकालना है, तो शून्यक निकालने के लिए x का मान आप निकाल लीजिए। निकालने के पश्चात अब देखिए वैसे भी मान रख करके आप ट्राई कर सकते हैं, जैसे x का मान हम तीन रखते हैं तो तीन तिया नौ और तीन तिया नौ, नौ नौ अठारह, दो बीस हो गया, शून्य नहीं पूरा, तो ये तो होगा ही नहीं। हम माइनस एक इस यहाँ पर x की जगह रखते हैं तो माइनस एक का स्क्वायर प्लस एक हो गया, और तीन गुना माइनस एक तो माइनस तीन, दो एक तीन, तीन में से तीन गया जीरो, तो दो का सही ऑप्शन आपको होगा डी। आप जो है कि ऑप्शन से भी तुलना करके निकाल सकते हैं, तो दो का सही ऑप्शन आपको हो गया डी। उसके बाद कह रहा है क्वेश्चन नंबर तीन में कि वृत्ताकार पथ पर तीन धावक, तीन गो आदमी है वो दौड़ रहा है एगो वृत्ताकार पथ पर, तो कह रहा है कि एक चक्कर लगाने में एक घंटा, तीन घंटा और पाँच घंटे का समय लगता है, तो तीनों के प्रस्थान बिंदु पर पुनः मिलने में लगा समय। तो इस प्रकार के सवाल को एलसीएम निकाल दीजिए, तो एक तीन पाँच का एलसीएम क्या होगा, पाँच तिया पंद्रह। तो एलसीएम इस सब प्रकार के सवाल में एलसीएम निकाला जाता है, याद रखिए। तो इनका सही ऑप्शन आपको होगा डी, आंसर होगा पंद्रह घंटा के बाद जो है सभी एक स्थान पर मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, क्वेश्चन नंबर चार में कह रहा है कि तीन चार जीरो तीन चार पाँच का बहुलक होगा, तो इनका बहुलक क्या होगा। तो यहाँ पर देखिए बहुलक कैसे आप निकालेंगे, तो यहाँ पर तीन चार है तो बहुलक वही होता है जो संख्या सबसे अधिक बार आता है। तो इसमें देखिए सबसे अधिक बार संख्या कौन आ रहा है, तो तीन लेते हैं तो तीन एक और दो बार तीन आ गया, दो बार और क्या आ जाता है, चार आ जाता है, और पाँच एक के बार आता है। तो यहाँ पर देखिए एगो मामला क्या फंस जाता है यहाँ पर कि तीन और जो है कि चार दोनों दो दो बार टकरा गया है, तीन भी दो बार आ रहा है और चार भी क्या आ रहा है, दो बार आ रहा है। तो तीन और चार को जोड़ दीजिए, चार तीन सात हो गया, दो से भाग दीजिए क्या हो गया, साढ़े तीन। तो चार का सही ऑप्शन आपको क्या होगा, डी होगा। तो इनका बहुलक क्या होगा, साढ़े तीन, लेकिन ऑप्शन में क्या दे दिया है, बी, जो पूरी तरह से क्या है, गलत है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, तो कह रहा है कि सभी वर्ग होते हैं, तो सभी वर्ग क्या होता है, समरूप होता है, सभी वर्ग समरूप होते हैं। तो पांच का सही ऑप्शन आपको होगा ए, सभी वर्ग होते हैं, समरूप होते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः कह रहा है कि बिंदुओं इतना और इतना को मिलाने वाले रेखा का मध्य बिंदु का नियामक है। तो मध्य बिंदु का नियामक आप आसानी से निकाल सकते हैं, इसमें कुछ है ही नहीं। तो माइनस दस और छः को जोड़ दीजिए, तो माइनस दस में छः को जोड़ेंगे दो से भाग दीजिए। मध्य बिंदु निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, दोनों को जोड़ करके दो से भाग देना होता है। तो माइनस देखिए ई एक्स वाला मान को एक्स वाले मान के साथ जोड़ेंगे और वाई वाले मान को वाई वाले मान के साथ जोड़ेंगे। तो माइनस दस में जो है कि छः को जोड़ेंगे तो माइनस चार, और माइनस चार में दो से भाग देंगे तो माइनस दो। फिर देखिए छः और माइनस दस को जोड़ेंगे तो छः में से चार दस गया तो माइनस चार, और माइनस चार में दो से भाग देंगे तो माइनस दो, तो दो माइनस दो माइनस दो और माइनस दो। तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा डी, छः का सही ऑप्शन आपको हो गया डी। अगला क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है कि यदि किसी वृत्त की त्रिज्या तिगुनी कर दीजिए, एगो वृत्त है उसके त्रिज्या को क्या कर दिया जा रहा है, तिगुनी, यानी तीन गुना बढ़ा दिया जा रहा है, यानी एक सेंटीमीटर है तो तीन सेंटीमीटर कर दिया, कहने का अर्थ हो गया। तो नए एवं पुराने वृत्तों के परिधियों का अनुपात क्या होगा, तो तीन अनुपात एक होगा। परिधि में कुछ भी नहीं सोचना है, नए और पुराने का रहा है तो नए का त्रिज्या तीन इकाई हो गया, पुराने का एक इकाई है तो तीन बटा एक। तो सात का सही ऑप्शन आपको होगा बी, तीन अनुपात एक। और कहता है तिगुनी, कहता आठ गुनी तो आठ अनुपात एक, दस गुनी कहता है तो दस अनुपात एक होता, याद रखिए। तो तीन कह रहा है तो तीन अनुपात एक, सिंपल साधारण सीधा चलना है। तो सात का सही ऑप्शन आपको हो गया बी। अगला क्वेश्चन, कह रहा है किसी घटना की प्रायिकता नहीं होती है, तो किसी भी घटना की जो प्रायिकता होती है वह निगेटिव नहीं होता है और न ही एक से अधिक होता है। तो देखिए निगेटिव माइनस सात हो गया, तो देखिए आठ का सही ऑप्शन आपको होगा सी, माइनस सात नहीं होगा, किसी भी घटना की प्रायिकता माइनस सात नहीं होगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नौ में कह रहा है कि root over three sec theta बराबर टू हो तो थीटा का मान होगा। तो यहाँ पर देखिए थीटा का मान निकालना पड़ेगा, तो रूट ओवर थ्री है, रूट ओवर थ्री है, इधर दो में जाएगा तो भाग लग जाएगा, तो सेक थीटा बराबर क्या हो जाएगा, टू बटे रूट ओवर थ्री, टू बटे रूट ओवर थ्री। तो यहाँ पर देखिए ऐसे मान निकलेगा, सेक थीटा बराबर two by root over three. देखिए सेक में कितने डिग्री का मान जो है कि two by root over three होता है, तो तीस डिग्री का मान, सेक तीस डिग्री का मान होता है two by root over three. तो नौ का सही ऑप्शन आपको होगा बी, आंसर हो गया तीस डिग्री। अब क्वेश्चन नंबर दस में देखिए कह रहा है कि सेक स्क्वायर ए बराबर क्या है, वन बटे कोट स्क्वायर ए, तो इसका मान क्या होगा। तो ऊपर में जो है कि सेक स्क्वायर ए है, आ, नीचे में देखिए वन प्लस कोट स्क्वायर का मान क्या होता है, कोसेक स्क्वायर ए होता है, कोसेक स्क्वायर ए। तो देखिए कोसेक है, ऊपर जाएगा तो आपको किस में बदल जाएगा, साइन में। कोसेक ऊपर गया तो साइन में बदल गया, और सेक नीचे आया तो कोस में बदल गया, कोस स्क्वायर ए। तो साइन बटे कोस, साइन थीटा बटे कोस थीटा को हम क्या लिखते हैं, टेन थीटा। तो यहाँ पर स्क्वायर है तो यहाँ पर क्या होगा, टेन स्क्वायर, और थीटा की जगह ए है तो ए होगा, तो टेन स्क्वायर ए। तो दस का सही ऑप्शन आपको होगा डी, आंसर हो गया टेन स्क्वायर ए। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, कह रहा है कि ग्यारह बटे पच्चीस का दशमलव प्रसार क्या होगा। तो नीचे में पच्चीस है, तो फाइनली आप लोग जान लीजिए कि दशमलव प्रसार शांत ही होगा। दो और पांच आ जाए नीचे में तो समझ लीजिए कि शांत ही होगा, या अभाज्य गुणनखंड के रूप में भी रहेगा तब भी शांत होगा। तो ग्यारह का ये जो ग्यारह बटे पच्चीस है दशमलव प्रसार क्या होगा, इसका शांत होगा। फिर कह रहा है कि आश्रित समीकरण युग्म का डैश हल होता है। तो देखिए आश्रित समीकरण युग्म जो होगा तो आश्रित में रेखा संपाती होता है, यानी तीनों ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू, यानी तीनों बराबर होता है, तो अपरिमित रूप से अनेक हल होता है। तो इसलिए आश्रित समीकरण युग्म का जो है कि अनेक हल होगा।
फिर देखिए तेरह में कह रहा है कि दिए गए चित्र में x का मान क्या होगा, तो इसमें x का मान कह रहा है निकालने के लिए। देखिए x का मान कितना होगा, तो सिंपल रूप से निकाल सकते हैं, ये 110 डिग्री है ना, तो यहाँ तक का एंगल यहाँ से लेकर के यहाँ तक 180 डिग्री बनता है, तो ये 110 है तो ये कितना होगा 70, तब ना 70 110 को जोड़ देंगे तो 180 होगा। तो अब देखिए त्रिभुज के अंतःकोणों का योगफल तीन सौ, एक सौ अस्सी डिग्री होता है, तो ये देखिए 60 है, ये 70 डिग्री है, तो ये कितना डिग्री एंगल होगा ये अब आपको निकालना है। तो 70 60 130 हो गया, तो 180 डिग्री पुराने के लिए यहाँ पर एंगल 50 डिग्री होगा, और जब ये 50 हो गया तो ये एंगल कितना होगा 130 डिग्री होगा, तब ना 130 50 जोड़ेंगे तो 180 होगा। तो x का मान आपको 130 डिग्री होगा। तो तेरह का सही आंसर क्या हो गया 130 हो गया, जो यहाँ पर भी दिया है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है कि वृत्त की स्पर्श बिंदु से केंद्र को मिलाने वाली रेखाखंड वृत्त की डैश कहलाती है। तो देखिए कह रहा है कि वृत्त की स्पर्श बिंदु से केंद्र को मिलाने वाली रेखाखंड को हम वृत्त की त्रिज्या कहते हैं। कैसे, तो ये देखिए ई एगो वृत्त है, ई एगो वृत्त है, हे एगो स्पर्श बिंदु है, ये एगो स्पर्श बिंदु है, यहाँ केंद्र को मिलाते हैं तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी को हम क्या बोलते हैं, त्रिज्या बोलते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि वाई अक्ष पर स्थित किसी बिंदु का x नियामक होता है, तो वाई अक्ष पर मान x का क्या होता है जीरो, वाई अक्ष पर x का मान जीरो तो शून्य होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है कि कार्तीय तल में स्थित किसी बिंदु माइनस चार दस के भुज का मान होगा, तो x के मान को हम भुज कहते हैं और y के मान को हम कोटि कहते हैं। तो भुज तो मतलब x, x का मान पहले x फिर y, तो भुज का मान माइनस चार, अगर कोटि का मान कहता है तो ये दस होता है, तो भुज का मान चार और कोटि का मान दस, तो इसको भुज का मान कहते हैं, इसको कोटि का मान कहते हैं। तो यहाँ पर भुज का मान मांग रहा है तो माइनस चार, कोटि का मान कहता तो दस होता। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सेक नब्बे डिग्री माइनस सेक ए, तो देखिए सेक नब्बे, तो सेक किस में बदलता है, नब्बे डिग्री में से घटता है तो कोसेक में, तो सेक नब्बे डिग्री माइनस ए बराबर होगा आपको कोसेक ए। अब क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, कह रहा है कि साइन साठ डिग्री कोस तीस डिग्री माइनस साइन साठ डिग्री कोस तीस डिग्री का मान होगा। तो ये फॉर्मूला पर बैठा हुआ है, कौन फॉर्मूला पर है, तो sine A cos B minus sine B cos A का मान। तो ये होता है फॉर्मूला आपको sine A minus B, A minus B, तो साइन ए का मान देखिए साठ है, बी का मान तीस है, तो साठ में से तीस गया तीस, तो साइन तीस डिग्री का मान एक बटे दो होता है, तो इसलिए इसका मान क्या हो गया एक बटे दो, आंसर एक बटे दो हो गया। उन्नीस में देखिए ए पी आपको दिया है, कह रहा है कि सार्व अंतर होगा, तो सार्व अंतर क्या होगा, तो ये रूट ओवर तीन हो गया, और सत्ताईस का क्या हो गया तीन रूट ओवर तीन हो गया। उसके पश्चात अब देखिए ये दो सौ तैतालीस है, तो अब देखिए दो सौ तैतालीस का क्या होगा, ये नौ और रूट ओवर तीन होगा, नौ नौ इक्यासी और तिया दो सौ तैतालीस। तो ये आपको तो देखिए सार्व अंतर पूछ रहा है, तो सार्व अंतर पूछ रहा है तो फर्स्ट में यहाँ पर देखिए ये ए पी ए में नहीं होगा, तो देखिए यह जो है आपको ए पी में है ही नहीं, तो इसलिए जो है कि इसका सार्व अंतर निकलेगा ही नहीं। तो इसका जो हल तीन दिया ये बिल्कुल गलत है। सार्व अंतर तभी निकलेगा जब पद एपी में रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस में कह रहा है कि प्रथम पांच धनात्मक सम पूर्णांकों का माध्य होता है, तो प्रथम पांच सम सम पूर्णांक का कह रहा है धनात्मक, तो सम संख्या क्या होता है, दो हो गया, चार हो गया, छः हो गया, आठ हो गया, दस हो गया। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच से यहाँ पर भाग दीजिए, दस आठ अठारह तो चौबीस, चार अट्ठाईस दो तीस, तीस बटे आपको हो गया पाँच, पाँच छः के तीस। तो देखिए छः दिया है, ये बिल्कुल सही आंसर है। तो इस प्रकार से इसमें जितने भी ऑब्जेक्टिव थे इनको हमने खत्म कर दिया है।